भोजपुरी को आईपीएल तक पहुंचाने के लिए आप सब कैसा महसूस करें?
बहुत अच्छा लग रहा है और ये उपलब्धि भोजपुरी की है। और अब जब आईपीएल भी भोजपुरी में आ, सुन पा रहे हैं लोग, कमेंट्री हो रही है और आठ और नौ तारीख को मुझे और आम्रपाली जी को बुलाया है तो हम लोग भी जाएंगे और भोजपुरी में कमेंट्री करेंगे।
कमेंट्री हो रहा है। भोजपुरी में अश्लीलता है या सिर्फ देखने की नज़रिया है? आप एज ए कलाकार किस तरीके से?
नहीं नहीं, जब तक कुछ ऐसा रहेगा नहीं तब तक कोई ऐसे ही थोड़े आरोप लगाएगा। जो एल्बम गाने वाले लड़के हैं या लड़कियां हैं उनको एक ऐसा भ्रम है, कुछ ऐसे दुअर्थी ज़्यादा गाएंगे तो उससे वो ज़्यादा उनको चर्चा मिलेगी, उस पर कंट्रोल करना पड़ेगा तभी जा करके ये चीज़ें दूर हो पाए। और ये तो मैं ज़रूर कहना चाहूँगा कि भोजपुरी के एल्बम को सुन करके आप ये ना सोचें कि यही भोजपुरी सिनेमा है, कि जैसे फिल्मों के लिए सेंसर बोर्ड है वैसे एल्बम के लिए भी बन जाए तो ये अपने आप विकृति जो है वो समाप्त हो जाएगी।
जिस भोजपुरी को आप लोग आठवीं सूची में दर्ज कराने की मांग करते रहते, आप लोग उसको साकार कर पाएंगे?
पूरी तरह से एकदम साकार होगा और हम उस तरफ ही बढ़ रहे हैं लगातार।
तो लोग कहते हैं कि भाषा तो ठीक है लेकिन इसके लिटरेचर कहाँ है, वो भी तो होने चाहिए, इसके साहित्य क्या है, क्या होता है अपना।
सब कुछ है। नहीं नहीं नहीं, ऐसा नहीं है। हाँ। भोजपुरी का साहित्य है, भोजपुरी का लिटरेचर है, वो सब हम लोग साक्ष्य प्रस्तुत कर रहे हैं, ऐसे ही थोड़े मांग कर रहे हैं।
नमस्कार, सोशल संवाद में स्वागत है। मैं शशि भूषण। आज हमारे साथ भोजपुरी के बड़े एक्टर, सिंगर और उसके साथ सांसद और दिनेश लाल निरहुआ जी हैं। और वो सांसद हैं जिन्होंने बीजेपी के आजमगढ़ से 40 सालों के बाद उन्होंने वहां पर खाता खोला, मतलब सूखाग्रस्त को उन्होंने एक तरीके से वहां पर बदला है। तो बात करेंगे आ, सबसे पहले भोजपुरी के आप सब बड़े एक्टर हैं, विरासत है, बात भोजपुरी की होती है, लेकिन आप सब विवादों से जब भोजपुरी के आप देख रहे हैं, भोजपुरी में लगातार विवाद होते रहता, आप विवादों से दूर क्यों रहते हैं? बीच बीच में कम से कम आप डांटते रहते, बैलेंस करते रहते हैं, आखिर क्या है कि आप विवाद में नहीं पड़ते?
मुझे लगता है कि जो लोग विवाद करते हैं आ, वो सिर्फ और सिर्फ इसलिए कि चर्चा में रहें, और मुझे लगता है कि मैं अपने काम से ही इतना चर्चा में रहता हूँ कि मुझे विवाद की आवश्यकता नहीं है। और जब मैं जनता के बीच में जाता हूँ और जब लोग कहते हैं, माताएं, बहनें और भाई, सभी लोग ये कहते हैं कि आपकी फिल्म देखने में बहुत मज़ा आता है। तो जब मुझे पता है कि मुझे मेरा काम आता है और मैं वो काम जब करता हूँ तो लोगों का दिल जीत लेता हूँ, तो वही काफ़ी है। उसके लिए अलग से कुछ प्रोपेगेंडा करने की और अलग से आ, कुछ इस तरह का विवाद करके और चर्चा में रहने की मुझे आवश्यकता नहीं है।
भोजपुरी अब आईपीएल में इस बार आपके ही साथ ही है, उन्होंने आईपीएल में कमेंट्री और तरीके से वायरल हो रहा है इन चीज़ों को, हालांकि कुछ लोग भी कर रहे हैं। तो भोजपुरी को आईपीएल तक पहुंचाने के लिए और पहुंचने में आप सब कैसा महसूस करें, आप सबकी क्या प्रतिक्रिया?
बहुत अच्छा लग रहा है। और देखिए, जो लोग मजाक बनाना चाह रहे हैं वो हमेशा से बनाए हैं भोजपुरी को लेकर के, पर ऐसा नहीं है। भोजपुरी हमारी मातृभाषा है और दुनिया की सबसे बड़ी क्षेत्रीय भाषा है। तो अगर उस भाषा को उसका जो हक है वो मिल रहा है, हर जगह मिल रहा है। पहले भोजपुरी में चैनल नहीं थे। जब हम लोग कहीं जाते थे, बंगाल जाते थे, महाराष्ट्र जाते थे, तेलुगु जाते थे तो बड़े बड़े चैनल उनकी भाषा के थे, पर भोजपुरी में नहीं था।
सभी भाषाओं में
पर अब वो भी हो रहा है, Star Bhojpuri, B four you Bhojpuri, Zee Bhojpuri.
कई चैनल आ गया,
तो ये उपलब्धि भोजपुरी की है और ये इसलिए हो पाया कि पूरे दुनिया में जो भोजपुरी के दर्शक हैं उनका जो प्यार है अपने मातृभाषा के प्रति, इसलिए ही हो पाया। और अब जब आईपीएल भी भोजपुरी में आ, सुन पा रहे हैं लोग, कमेंट्री हो रही है, मैं भी आठ और नौ तारीख को मैं भी जाऊंगा उसमें।
कमेंट्री हो रहा है,
आ, अभी निश्चित रूप से करूंगा।
तो आप भी कमेंट्री करने वाले हैं।
और जैसे अभी हमारे बड़े भैया रवि किशन जी कर रहे थे और आठ और नौ तारीख को मुझे और आम्रपाली जी को बुलाया है, तो हम लोग भी जाएंगे और भोजपुरी में कमेंट्री करेंगे।
अब सवाल ये उठता है कि तीन ऐसे भोजपुरी के बड़े एक्टर संसद के अंदर हैं, तीनों में आपसी बड़ा मतलब प्यार मोहब्बत भी देखने को मिलता है, तो क्या जिस भोजपुरी को आप लोग आठवीं सूची में दर्ज कराने की मांग करते रहते, तो क्या उस मांग को अब लगता है कि आप लोग उसको साकार कर पाएंगे, उम्मीद रखा जाए?
पूरी तरह से एकदम साकार होगा और हम उस तरफ ही बढ़ रहे हैं लगातार। ये जो आप देख रहे हैं कि आईपीएल का कमेंट्री भोजपुरी में हो रहा है, बड़े बड़े चैनल भोजपुरी में आ रहे हैं, बड़े बड़े ओटीटी प्लेटफॉर्म भोजपुरी के लिए खुल रहे हैं, तो निश्चित रूप से भोजपुरी की ताकत जो है पूरी दुनिया समझ रही है और ये सदन को भी समझना ही पड़ेगा। हम लोग तो मांग उठा ही दिए हैं सदन में, और ऐसा नहीं है कि हम ऐसे ही मांग कर रहे हैं, वो हम योग्यता के आधार पे मांग कर रहे हैं, क्योंकि कई ऐसे देश हैं जो भारत के बाहर, हाँ, वहाँ पे भोजपुरी को मान्यता है, तो अपने देश में क्यों नहीं मिलेगी?
मॉरिशस और तमाम।
उसको मिलना ही है और मिलेगा ही। थोड़ा समय लग रहा है पर उस पर हम लोग पूरी तरह लगे हुए हैं और तब तक लगे रहेंगे जब तक कि ये भाषा को मान्यता न मिल जाए।
लेकिन एक तरफ जब भोजपुरी को लेकर ये सारी आईपीएल तक पहुंचना, चैनल खुलना, लिटरेचर, तमाम चीज़ें सीधे हो रही है, लेकिन दूसरी तरफ आप भोजपुरी को लेकर देख रहे होंगे कि सर अश्लीलता के नाम पर एक तरीके का जो कैंपेन चलते रहता है और कहा जाता है कि भोजपुरी में बहुत अश्लीलता है, उस पर कैसे आप लोग क्या करेंगे? इसलिए वो जिम्मेदारी, इसलिए कि एम्बेसडर अभी जो भोजपुरी फिल्मों को, एक्टर को, गाने को, इसी को देखकर लोग भोजपुरी को समझने की कोशिश करते हैं, तो क्या रियल भोजपुरी किस तरीके से लोग ये करें और उस अश्लीलता जो कैंपेन एक बड़ा आप भी सुनते होंगे हमेशा इस तरीके की बातें,
जी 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 बिल्कुल बिल्कुल। तो वो <clears throat> क्या होता है कि आ, लोग जो एल्बम सुनते हैं तो उनको लगता है कि बस यही भोजपुरी है, पर ऐसा नहीं है। जो हमारी फिल्में होती हैं बहुत अच्छी होती हैं, बहुत बढ़िया बनती है, वर्ल्ड क्लास फिल्में हम लोग बना रहे हैं। अभी हमने माई फिल्म बनाया, प्राइड ऑफ भोजपुरी, हम लोगों ने गोवर्धन फिल्म बनाया, हम लोगों ने फसल फिल्म बनाया। तो जो अच्छी फिल्में हम बना रहे हैं वो उसको ज़्यादा पसंद किया जा रहा है और ज़्यादा लोग उसको देख रहे हैं, तो निश्चित रूप से ये और अच्छा होता जाएगा और अच्छा होगा, समय लगेगा। हाँ, पर ये तो मैं ज़रूर कहना चाहूँगा कि भोजपुरी के एल्बम को सुन करके आप ये ना सोचें कि यही भोजपुरी सिनेमा है या हाँ, भोजपुरी भाषा बहुत ही प्यारी भाषा है, बहुत मीठी भाषा है।
भोजपुरी।
और चूँकि जो एल्बम गाने वाले लड़के हैं या लड़कियाँ हैं, उनको एक ऐसा भ्रम है कि वो कुछ ऐसे दुअर्थी ज़्यादा गाएँगे तो उससे वो ज़्यादा उनको चर्चा मिलेगी या ज़्यादा वो सफल होंगे, पर ऐसा नहीं है। आज आप देखेंगे कि भोजपुरी सिनेमा से आइटम सॉन्ग तक ख़त्म हो गया, अब रखते ही नहीं कोई, किसी को आवश्यकता नहीं है उसमें रखने की। पारिवारिक फ़िल्में ही बनती हैं और टेलीविज़न पे तो वैसे भी वही फ़िल्म आएगी जो यूए सर्टिफिकेट के साथ आएगी। तो इसके लिए भी पहल की जा रही है। अभी हमारे मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी ने भी इस बात को कह दिया कि कहीं भी अगर अश्लील गाने कोई बजाएगा या कोई बजाता है तो उस पर कार्रवाई की जाएगी। बिहार सरकार भी इस पे काम कर रही है और हम लोगों ने मांग किया है कि जैसे फ़िल्मों के लिए सेंसर बोर्ड है, वैसे एल्बम के लिए भी बन जाए तो ये अपने आप ये विकृति जो है वो समाप्त हो जाएगी।
भोजपुरी को बदनाम करने में आप मानते हैं कि ये जो एल्बम है या भोजपुरी में अश्लीलता है या सिर्फ देखने की नज़रिया है? आप एज ए कलाकार किस तरीके से?
नहीं नहीं, जब तक कुछ ऐसा रहेगा नहीं तब तक कोई ऐसे ही थोड़े आरोप लगाएगा। वो निश्चित रूप से मैं कह रहा हूँ कि जो एल्बम गाने वाले लोग हैं उन लोगों ने इस तरह की चीज़ें की है, उस पर कंट्रोल करना पड़ेगा, तभी जा कर के ये चीज़ें दूर हो पाएँगी।
लेकिन एक बात मैं पूछना है कि जब भोजपुरी की भाषा, जब आप लोग आठवीं अनुसूची की बात करते हैं तो लोग कहते हैं कि भाषा तो ठीक है, लेकिन इसके लिटरेचर कहाँ है, वो भी तो होने चाहिए, इसके साहित्य क्या है?
सब कुछ है, सब कुछ है इसमें।
इसलिए कि सब कुछ तो हिंदी में ही इनका होता है अपना।
नहीं नहीं नहीं, ऐसा नहीं है।
हाँ।
भोजपुरी का साहित्य है, भोजपुरी का लिटरेचर है, वो सब हम लोग साक्ष्य प्रस्तुत कर रहे हैं, ऐसे ही थोड़े मांग कर रहे हैं। भोजपुरी का जो लिटरेचर है, जो साहित्य है, वो सब हम सभा पे रख के, सभा पटल पे रख के ही मांग कर रहे हैं।
कर तो चलिए, और हालांकि सब जितने भी देश में बोलने वाले लोग हैं, दुनिया भर में भोजपुरी बोलने वाले लोग हैं, उनके लिए एक गर्व की ज़रूरी ये बात होगी।
जी।
लगातार भोजपुरी को लेकर आप इनके कामों को देखते होंगे और आपकी क्या राय इन तमाम बातचीत पर अपने कमेंट करके आप बता सकते हैं। और आप भी क्या मानते हैं कि हमें सचमुच में जो भोजपुरी केवल एल्बम तक ही नहीं है, अगर आपको सच्ची भोजपुरी और साफ़ सुथरी देखनी है तो आपको पीछे जाना होगा। और आईपीएल में आप देख रहे हैं कि जब से भोज-, भोजपुरी की कमेंट्री हुई है, लोग लगातार एक तरफ जो है खुशी भी मना रहे हैं और गर्व की बात करें, जैसे इन्होंने कहा कि आठ और नौ, नौ यही ना सर, नौ, आठ और नौ को आप इन्हें की भी कमेंट्री आप भोजपुरी में ज़रूर आईपीएल में सुनिएगा और इसके बाद ज़रूर बताइएगा।
आठ और नौ तारीख।
अपने सहयोगी सी एस राममूर्ति के साथ शशि भूषण, सोशल संवाद न्यूज़, दिल्ली।